हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस यूटूब चैनल में तो आज हम सीखेंगे कि Microsoft Excel के documents में आप restrict to permission कैसे कर सकते हैं किसी भी लोगों को restrict कैसे कर सकते हैं अपने files में आणने के लिए ठीक है या फिर आप जिन्हें चाहे सिर्फ उन्हें कैसे allow कर सकते हैं दोस्तों इसे करने के लिए सबसे पहले आप तो अपने workbook को open करेंगे ठीक है open करने के बाद आप files में क्लिक करेंगे और फिर आप info में जाएंगे दोस्तों info में क्लिक करने के बाद आपके पास यहापर first option दिखेगा protect workbook उसमें क्लिक करेंगे और इसके बाद आपने क्लिक कर अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें कम्प्लीट बेसिक टू एडवांस एक्सल टुटोरियल के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें और इसी तरह बहुत सारे सौट्वेर कोर्सिस के लिए हमारे वेबसाइट महागुरुस.com पे विजिट करें थैंक यू